Hello hi good evening, Ram Ram, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। मैं गार्गी सारस्वत आपका स्वागत करती हूं टारगेट विद Ankit के प्लेटफॉर्म पर। सीटेट जनवरी 2024 की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए जहां मैथ्स की पेडागॉजी में एक क्वेश्चन लेवल 1 लेवल 2 दोनों में पूछा जाता है, वो है वैन हिले साहब की ज्यामितीय सिद्धांत यानी ज्योमेट्रिकल प्रिंसिपल से रिलेटेड। तो उसे जरा एक बार शॉर्ट ट्रिक में समझेंगे कि क्या कहता है। ये जो सिद्धांत है इसके अंदर वैन हिले साहब ने 5 स्टेजेस बताई और कहा कि कोई भी बच्चा अगर ज्योमेट्री सीखता है, ज्यामिति सीखता है, तो उसके यही 5 चरण होते हैं जिन्हें आप किसी भी हालत में स्किप भी नहीं कर सकते। जिसमें उन्होंने जीरो, जीरो लेवल इस नंबर 1 के लेवल को दिया, लेकिन उसका नाम क्या रखा, जीरो लेवल। तो इस तरीके से अगर level 0, level 1, level 2, level 3, तो लेवल 4 तक में इनकी 5 स्टेजेस हो जाती हैं। लेवल 0 को इन्होंने कहा चाक्षुषीकरण या विजुअलाइजेशन, चक्षु यानी आंखें। तो कुल मिलाकर यहां इन्होंने कहा कि बच्चे चीजों को सिर्फ जानते हैं या उन्हें देखकर उनकी इमेज बनाते हैं। इस लेवल में उन्होंने जो चीजें अपने अड़ोस पड़ोस में देखी होती हैं उनके बेसिस पर वो ज्यामिति के या ज्योमेट्री के शेप्स के बारे में जानते हैं। जैसे अगर किसी बच्चे को आप त्रिभुज दिखाओगे तो वो त्रिभुज नहीं बोलेगा, उसने क्या देखा हुआ है, उसने देखा हुआ समोसा, वो बोलेगा समोसा ये क्या है, तो बोले ये तो समोसे के शेप का लग रहा है। तो वो अभी त्रिभुज नहीं जानता, वो नाम नहीं जानता, लेकिन हाँ उसने इमेजेस को देखा हुआ है। ऐसे ही अगर आप उसको कॉइन दिखाते हो या आप उसको सर्कल दिखाते हो तो वो सर्कल नहीं बोलेगा, वो बोलेगा ये कैसा लग रहा है, ये सिक्के जैसा लग रहा है, मम्मी जी की रोटी गोल, पापा जी का पैसा गोल, ये गोल मटोल लग रहा है, बिल्कुल वैसा ही लग रहा है। तो चाक्षुषीकरण पहली स्टेज यानी लेवल 0, जिसमें बच्चा चीजों को या आकृतियों को देखकर उनको जो चीजें उसने देखी हैं उनके बेसिस पर, नाम नहीं जानता, उनके बेसिस पर ही बताता है कि ये कैसा लग रहा है। फिर आता है आपका स्टेज 2, जिसे बोलते हैं लेवल 1, जिसे बोलते हैं विश्लेषण यानी एनालाइज करना। अब बच्चा क्या करेगा, इसमें बच्चा शेप्स को उनके गुणों के आधार पर वर्गीकरण करता है, नाम जानने लगता है। अब वो बता देगा ये त्रिभुज है, ये वर्ग है, जो भी आपने बताया होगा वो उसका नाम जानने लगेगा। और साथ ही साथ ये लाइन प्लीज याद करें, एज it is उठ के आती है कि गुणों के आधार पर क्या करने लगता है, वर्गीकरण करने लगता है। बोले 3 साइड है, ये त्रिभुज है, नाम जानने लगा है। फिर आता है आपकी स्टेज 3 यानी लेवल 2, जिसे आप बोलते हैं अनौपचारिक निगमन यानी इनफॉर्मल डिडक्शन। स्टेजेस के नाम भी याद रखिएगा, कई बार सिर्फ स्टेजेस के नाम पूछ लेता है कि सीक्वेंस में लगा दो भैया पांचों स्टेजेस को। तो फिर आता है जिसे आप बोलते हो स्टेज 3 लेकिन लेवल 2, जिसे बोलते हो आप अनौपचारिक निगमन यानी इनफॉर्मल डिडक्शन।
यहां बच्चा क्या करने लगता है, चीजों की समानता और अंतर बताने लगता है। यहां बच्चा बता पाएगा कि रोम्बस बिल्कुल स्क्वायर जैसा होता है क्योंकि उसकी भी चार साइडेड हैं और बराबर हैं। तो यहां बच्चा क्या करने लगता है, आकृतियों के बीच रिलेशन बनाने लगता है। इसीलिए कई बार इसे संबंध के नाम से, इस अवस्था को संबंध के नाम से भी आपसे पूछा गया है सीटेट के अंदर। बच्चा आकृतियों के बीच संबंध बनाने लगेगा उनकी सिमिलैरिटी यानी समानता और डिफरेंसेस यानी असमानता के बेसिस पर। फिर आता है स्टेज फोर यानी लेवल तीन, औपचारिक डिडक्शन यानी फॉर्मल डिडक्शन, औपचारिक निगमन की अवस्था। यहां पर बच्चा क्या करेगा, आकृतियों के शेप्स के फॉर्मूला ढूंढने लगेगा। यहां बच्चा ज्यामिति के जो फॉर्मूले हैं, सूत्र हैं, उनका प्रयोग करने लगता है, यह पूछा जाएगा आपसे। फिर लास्ट स्टेज आती है जिसे बोलते हैं लेवल फोर, रिगर। रिगर यानी दृढ़ता। अब उसके कंसेप्ट जो हैं ज्यामिति के, ज्योमेट्री के, वो एकदम कंक्रीट हो गए, दृढ़ता आ गई है उनमें। अब बच्चा क्या कर सकता है, अब बच्चा यहां खुद से, खुद से अपने ज्यामिति के चिंतन के अकॉर्डिंग क्या कर पाएगा, खुद से चीजें बनाता है, खुद से ज्यामिति के नियमों का सृजन कर पाएगा। यहां तक पहुंचने के लिए आपको रिगर की आवश्यकता होगी। तो एक बार मेरे साथ फिर से बोलें, सबसे पहली स्टेज जिसे बोलते हैं लेवल जीरो, चाक्षुषीकरण, जिसमें देखना है, जिसमें बच्चा नाम नहीं जानता लेकिन उसने ज्योमेट्री की यानी ज्यामिति के उन शेप्स को अपनी रियल लाइफ में देखा है। फिर आता है स्टेज टू जिसे आप बोलते हैं लेवल वन विश्लेषण, जिसमें बच्चा नाम भी जानता है और गुणों के आधार पर वर्गीकृत भी कर पाता है कि ये त्रिभुज है और ये, ये क्या है, ये आपका एक स्क्वायर है या रेक्टेंगल है, बता पाएगा। फिर आती है आपकी स्टेज थ्री जिसे आप बोलते हो लेवल टू संबंध या अनौपचारिक निगमन, इनफॉर्मल डिडक्शन, समानता या असमानता बता पाएगा दो ज्यामितीय आकृतियों के बीच में। फिर आता है आपका स्टेज फोर जिसे आप बोलते हो औपचारिक निगमन यानी फॉर्मल डिडक्शन, जहां बच्चा ज्यामिति के फॉर्मूलाज का उपयोग कर पाएगा। और अंत में आता है रिगर यानी दृढ़ता, जहां बच्चा ज्यामिति के जो भी उसने सीखा है उसके अपने चिंतन के अकॉर्डिंग खुद से चीजें बना पाता है, ज्यामिति के नियमों को बना पाएगा। ठीक साहब, अब एक बार फटाफट से कुछ क्वेश्चंस करते हैं तो आपको चीजें समझ में आएंगी। एक पांचवी क्लास की बच्चा है, टू डी आकृति यानी टू डायमेंशन आकृतियों का उनके गुणों के आधार पर, देखिए भाई आ गई लाइन, एज इट इज उठ के आ गई है, अगर लाइन भी याद कर लोगे तो यकीनन एक नंबर कहीं नहीं।
गुणों के आधार पर श्रेणियों में वर्गीकरण कर पाती है। बताइए किस स्टेज पर है? गुणों के आधार पर वर्गीकरण कर पाती है, विश्लेषण में है, जिसे आप बोलते हो level one stage two. Level one है और क्या है? स्टेज टू है। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। वैन हिले के सिद्धांत के अकॉर्डिंग ज्यामितीय चिंतन के बारे में सही कथन या कथनों का चयन कीजिए। दृश्यीकरण यानी कि विजुअलाइजेशन सबसे बेसिक स्टेप है, आधारभूत स्तर है, मोस्ट बेसिक है। हाँ जी, एक को भी छोड़ के दूसरे पे नहीं जाया जा सकता, टिक लगाइए। निगमन स्तर विश्लेषण स्तर से पहले आता है, आप बताइए। सबसे पहले आपका स्टेज वन जिसे बोला लेवल जीरो, विजुअलाइजेशन जिसे आप चाक्षुषीकरण कहते हो, फिर आता है स्टेज टू जिसे आप बोलते हो लेवल वन जिसमें आप लेकर आते हो विश्लेषण। लेकिन यहां क्या कह रहा है, निगमन पहले आता है, काट दीजिए। संबंध स्तर, संबंध स्तर विश्लेषण स्तर के बाद आता है। हाँ जी, संबंध स्तर जिसे आप अनौपचारिक डिडक्शन बोलते हो, स्टेज थ्री लेवल दो जिसे संबंध भी कह लीजिए या कह लीजिए अनौपचारिक निगमन, वो बाद में आता है। तो ए और सी आपका दोनों सही हैं, लगा दीजिए। आगे बढ़ते हैं। ज्यामितीय विवेचन के स्तरों की विशेषता का लक्षण नहीं है। क्या लक्षण नहीं है? अनुभव पर बेस्ड होती हैं ये, जब आप ज्योमेट्री सीखते हैं तो अनुभव के बेसिस पर है, बिल्कुल है। विजुअलाइजेशन जो पहला ही पहला स्टेज है, चाक्षुषीकरण, अनुभव का प्रयोग ही तो हो रहा है। बच्चा समोसा बता रहा है कि कैसा लग रहा है, समोसे जैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है, अरे मैं वो बर्थडे में कैप पहनता हूं उसके जैसा लग रहा है, है बिल्कुल। विकास होता है बाद में एक एक स्टेज में, बिल्कुल होता है भैया। सीक्वेंस है, बिल्कुल, आप एक भी सीक्वेंस को क्रॉस नहीं कर सकते। आयु पर डिपेंड करता है नहीं कि भैया छोटा बच्चा ही सीख पाएगा, बड़ा नहीं सीख पाएगा। हर बच्चा, हर व्यक्ति, आपने, मैंने, सभी ने इसी तरीके से ज्योमेट्री सीखी है। वैन हिले भैया ने सब डिकोड मारा है, तो बस ये तरीका गलत है, ये लक्षण नहीं है। नेक्स्ट पर बात करें अंतिम पर, एक समोसे देखकर बच्चा उसे त्रिभुज कहता है। वैन हिले के ज्यामितीय विकास के अकॉर्डिंग ये ज्यामितीय विवेचन के किस लेवल पर है? विजुअलाइजेशन पर है। संबंध पर होता तो बच्चा क्या बता पाता? चीजों में समानता और असमानता बता पाता, दो आकृतियों में समानता या असमानता बता पाता। विश्लेषण पर होता तो नाम जानता और गुणों के आधार पर वर्गीकरण कर पाता। तो मुझे उम्मीद है ये Short Video आपके बहुत काम आएगी, इसे एक नहीं दो तीन बार देख लीजिएगा, एग्जाम में एक भी चीज नहीं छूटेगी वैन हिले साहब से संबंधित। तो जय हिंद, जय भारत, फिर मिलेंगे अगली Short Video में, तब तक के लिए नमस्कार।